आदरणीय भगवान, आज से अगर आप छह महीने पहले चले जाएं तो बड़े-बड़े एनालिस्ट कहा करते थे कि सोने में चांदी में कोई स्कोप नहीं है, चढ़ नहीं सकते ये लोग। लेकिन आप आज देख लीजिए, पिछले एक वर्ष में सोना जहां सत्ताईस फीसदी बढ़ा है तो चांदी में चौंतीस परसेंट का उछाल आ गया है। ये जो मेटल्स हैं सोना एवं चांदी, वो सेफ हेवन एसेट माने जाते हैं। दुनिया में जब Share Market में अर्थव्यवस्था में बट्टा लगता है, टूटने का संकट गहराता है, तो लोग बाग सोना चांदी खरीदते हैं। आप America का उदाहरण ले सकते हैं, वहां राष्ट्रपति चुनाव चल रहे हैं और एलोन मस्क साहब ने कहा है कि America में financial-emergency है। सालाना एक ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर तो खर्च किए जाते हैं सिर्फ कर्जे की ईएमआई को चुकाने के लिए। जी हाँ महोदय, America की जो ईएमआई है वो उसके डिफेंस बजट से भी, रक्षा मंत्रालय के बजट से भी ज्यादा हो गया है। America की आमदनी अठन्नी है, खर्चा रुपया है। America की जो अर्थव्यवस्था है वो और कमजोर होती चली जाएगी अगर हैरिस एडमिनिस्ट्रेशन चुनाव जीतता है। यही भय है जिसके कारण लोग बाग, बड़े-बड़े निवेशक गोल्ड एवं सिल्वर, यहाँ तक कि बिटकॉइन को भर भर के खरीद रहे हैं। अब आपका कहना हो सकता है कि अभी जो दुनिया में डर का माहौल है जिसके कारण सोने चांदी के दाम बढ़ गए हैं, उसके बाद सोना गिरेगा, फिर सोना गिरा रहेगा। तो मान्यवर, मेरा आपसे करबद्ध निवेदन है, ये दुनिया भर में ग्रीड एंड फियर के साइकिल्स होते हैं। कभी लालच होता है, कभी भय का माहौल होता है। अभी भय का माहौल है तो कल फिर भय का माहौल होगा। इसलिए ये जो सोने चांदी में अभी उछाल आया है, इसके बाद हो सकता है थोड़ी बहुत गिरावट आए, उस गिरावट के बाद फिर सोने एवं चांदी में भयंकर उछाल आ सकता है। ये दोनों मेटल्स बहुत कम रिस्क के साथ बहुत ज्यादा रिटर्न्स देने की शक्ति अपने अंदर निहित रखती हैं। इसलिए सिल्वर एवं गोल्ड दोनों को ही पोर्टफोलियो में नेचुरल हेज के रूप में पोर्टफोलियो में शामिल करने का निवेदन मैं अपने क्लाइंट से सदैव करता रहा हूं, करता रहूंगा। सिल्वर एवं गोल्ड पर रिकमेंडेशन भी देता रहता हूं। आपसे भी करबद्ध निवेदन है, अगली बार जब सोने चांदी के दाम गिरेंगे तो इन्हें खरीदने के लिए, मेरी रिकमेंडेशन प्राप्त करने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरा क्लाइंट बन जाइएगा श्रीमान।